क्या आप जानते हैं कि एक बार पाकिस्तान ने कश्मीर से अपना दावा छोड़ने का फैसला कर दिया था। इसके बदले उसने भारत से एक डिमांड की थी। पाकिस्तान में जब परवेज मुशर्रफ का राज चल रहा था तो वो देश का तानाशाह था, सेना का राज था। उसी समय कारगिल की जंग भी हुई थी। उस समय पाकिस्तान ने कश्मीर के बदले बॉलीवुड की अभिनेत्री माधुरी दीक्षित की डिमांड की थी। जी हाँ गाइस, बॉलीवुड की सबसे सफल अभिनेत्रियों में से एक माधुरी दीक्षित आज बावन साल की हो चुकी है, लेकिन एक समय में बॉलीवुड पर उनका राज चलता था। उनकी फिल्मों के लिए लोगों की दीवानगी काफी थी। अस्सी और नब्बे के दशक में माधुरी दीक्षित का जलवा काफी था। उसी समय पाकिस्तान की तरफ से ये पेशकश भी आई थी। पाकिस्तान ने कश्मीर मुद्दे पर कहा था कि अगर माधुरी दीक्षित हमें दे दी जाए तो कश्मीर पर से कब्जा छोड़ने को तैयार हूँ। हालांकि इस बात पर यकीन करना मुश्किल है, लेकिन परवेज मुशर्रफ के समय ये बात सामने आई थी। कारगिल जंग के समय बात खुलकर सामने आई थी कि पाकिस्तान में माधुरी दीक्षित के कितने दीवाने हैं। उसी समय ये कहा गया था कि माधुरी हमें दे दो और कश्मीर ले लो, लेकिन माधुरी भारत का गौरव है, उन्हें कैसे दिया जा सकता है। पाकिस्तान की इस मांग का जवाब भारतीय फौज ने दिया था।